जय मसीह की। CreativeMinds79 channel में आपका स्वागत है गाइस।
जय मसीह की। आज मैं आपको बताऊंगी party dress second. Last video में गाइस मैंने आपको बताया था पार्टी ड्रेस और बाथ गाउन के बारे में, तो आज हम सीखेंगे पार्टी ड्रेस। पार्टी ड्रेस के लिए हम सबसे पहले देखेंगे कि हमेशा हमें क्या है, कपड़ा हमेशा हम लंबाई में रखते हुए आए हैं, लेकिन अब की बार जब हम कपड़ा रखेंगे, ये है नापा, ये जैसे छाती का नापा 24 है और जो लंबाई है वो 26 है, तीरा 1/2 यानी जितना तीरा है उसका आधा, और ये कमर। हम क्या बना रहे, लाचा। सेम वही प्रोसेस कि हमें कपड़ा किस तरीके से लेना है कपड़े को, और हमने कपड़ा काटने की विधि, ये चोली का नापा है, तो इस तरीके से हमने तैयार करना है। और ये है पीछे डोरी, चोली में जो है पीछे पाइपिंग वाली बनेगी और उसकी भी क्या है लंबाई छाती का 1/6 जमा आधा और चौड़ाई 2, चौड़ाई छाती का 1/12, लंबाई आधा गला, और ये लाचा। तो गाइस इसमें हम कैसे रखते हैं कपड़ा, तो क्या है लंबाई में ही रखा जाता है हमेशा, हर एक कपड़ा बन जैसे बनेगा तो वो लंबाई में ही रखा जाएगा। लेकिन इस कपड़े को हमने स्क्वायर में इस तरीके से रखा, जैसे कि एक कपड़ा है उस कपड़े की जो लंबाई है उसको हमने वैसे ही रखा और उसको क्या है इस तरीके से हमने मोड़ना है। ये जैसे ये कपड़ा है और ये कपड़े की लंबाई है, तो इस कपड़े को हमने क्या है इस तरीके से फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद फिर क्या है ऐसे हमारा क्या है ट्रायंगल बनेगा। ट्रायंगल बनने के बाद तो जितनी हमारी कमर है उसका 1/4, यानी 1/4, मान लीजिए कमर हमारी 30 है तो 30 का आधा 15 और 15 का आधा 7.5, तो इस तरीके से क्या है कमर का 1/4 दिया जाता है। यहाँ से कमर निकलेगी और इस कपड़े को हमने ये घेरा है, ये हमने जितनी लंबाई रखनी है उसमें हमने दो जमा करके हमने इस तरीके से घेरे को काटना है और फिर इस तरीके से ये लाचा निकल कर आएगा और ये कमर निकल कर आएगी और इस तरीके से ये लाचा बनके तैयार होगा। फिर ये है चोली, आगे वाला पासा है ये, इस तरीके से ये तीरा है, ये गला है, ये मुड्डा और ये कमर और ये पूरी चोली की लंबाई जो यहाँ से लेके यहाँ यहाँ तक। ज्यादातर चोली की लंबाई जो लेडीज ड्रेस में 14 होती है, ब्लाउज की लंबाई भी 14 होती है, लेकिन बहुत बार क्या है बहुत सी लेडीज से ज्यादा पहनती है तो 15 भी हो जाती है। तो इस तरीके से ये बनकर यहाँ पर चोली तैयार होगी। इसका सेम वही है, जितनी हमारी छाती है, छाती का 1/12 और उसके अंदर हमने जमा आधा करना है। ये कमर, ये सॉरी ये है मुड्डा और ये है कमर।
ये है चोली का पीछे वाला पासा। तो पीछे वाले पासे में क्या है, ये सेम वही है जैसे कि चोली बनती है, उसी तरीके से बनेगी। बस क्या है, इसमें पीछे डोरी लगेगी। पीछे वाली चोली के जो पीछे वाला पार्ट है उसमें क्या है, डोरी लगेंगी। और इसमें क्या है, ये तीरा और ये छोटा गला। गला अपने ऊपर है कि कितना रखना है पीछे का गला। कई बार बराबर भी रखते हैं, कई बार छोटा भी रखते हैं, जैसी आपकी इच्छा। और ये मुड्डा और ये चोली यहाँ से यहाँ तक बराबर होंगी चोली दोनों आगे पीछे की, बस पीछे का डिजाइन चेंज हो जाएगा। और ये इस तरीके से इसका नापा के किसने किस तरीके से बनवानी है। तो ये पीछे डोरी लग गई है और इस तरीके से ये आगे का आगे वाला पार्ट है। तो ये बनकर तैयार होगा गाइस चोली choli lacha. जैसे कि आजकल हम देखते हैं लाचा जो होता है बहुत घेरदार होता है। तो जो हम स्क्वायर वाला ये कपड़ा जो है, हमने ये हाइट में ये कपड़ा रखा है, इस कपड़े को हम रखेंगे ऐसे हाइट में ही। और ऐसे रखने के बाद हम इसको जब ऐसे मोड़ेंगे तो एक वो ट्रायंगल बनेगा और नीचे कपड़े की एक लाइन अलग दिखाई देगी, कपड़े की एक लाइन अलग दिखाई देगी। ऐसे ट्रायंगल रखने के बाद और जब उसको हम एक से और डबल करेंगे तो बहुत घेरेदार लाचा बनके तैयार होता है। तो उस उस लाइन से हमने क्या उस कपड़े को कट कर लेना है। कट करने के बाद हमारा स्क्वायर में क्या है, कपड़ा निकल जाएगा। फिर हम उसको ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद हम और ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर उसकी हमारी क्या है कमर और उसके नीचे की गहराई निकल कर आती है। कपड़े में जितना अरज ज्यादा होगा उतना ही क्या है लाचा घेरदार बनेगा। तो इस तरीके से गाइस ये लाचा बनके तैयार होगा। तो गाइस आप मेरे को बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। जय मसीह की, God Bless You All.